हेलो, तो यहाँ पे देखिएगा जो निफ्टी का चार्ट लगा के रखा हुआ है हमने, तो निफ्टी के चार्ट में ऐसी कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है ना जहाँ से आपको काफ़ी बढ़िया से प्रॉफिट हो सकता है। क्या वो पीई साइड में हो पाएगा या फिर वो सीई साइड में हो पाएगा, दोनों के बारे में हम बात करने वाले हैं। उसके साथ में हम ये भी देखने वाले हैं कि जो इंपॉर्टेंट लेवल होती है ना, उस लेवल्स पे कौन सी जगह पे एंट्री प्लान करना चाहिए एंड कौन सी जगह पे हमारा एग्जिट प्लान हो सकता है एंड कल के लिए बेहतरीन से लेवल कौन से होने वाले हैं। अब जैसे कि आज का जो इंपॉर्टेंट हमारा लेवल था 24,925 का, अगर आप देखोगे तो उस लेवल से मार्केट ने क्या किया था, उस लेवल से मार्केट ने लगभग यहाँ पे डाउनफॉल किया था एंड जो डाउनफॉल था वो कहाँ तक गया था, तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो 860 के आसपास का जो वो डाउनफॉल हो चुका था। अब यहाँ पे 860 का जो डाउनफॉल था वो कितने पॉइंट्स का डाउनफॉल था, क्या आप यहाँ पे कैलकुलेट करके बता सकते हो, या फिर मैं आपको यहाँ पे सीधी तरीके से जो है यहाँ से कैलकुलेट करके बता दूँ, तो वो लगभग 73 75 पॉइंट्स के आसपास का कैलकुलेट, मतलब वहाँ पे जो पॉइंट है वो हो चुका था। अब देखिए यहाँ पे एंट्री प्लान कहाँ पे किया गया था, एग्जिट प्लान कहाँ पे किया गया था, उन सभी के बारे में लाइव मार्केट का इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलता है, जो है हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल। ओके, ये totally totally free to join होता है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 516 पे एक लेवल हमने अपडेट किया था, जिसने आज यहाँ पे 705 का कुछ हाई लगा दिया है। ओके, तो 705 का हाई एंड उसके साथ में जो प्रीमियम ग्रुप में हमने अपडेट दिए थे वो अपडेट्स भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया थे एंड उसमें भी अगर आप मिला लेते हो तो लगभग 400 पॉइंट के आसपास का जो टारगेट अचीवमेंट है वो हो चुका था। अब यहाँ पे देखने वाली बात ये है कि जो हमारे क्विक एंट्री लेवल्स होते हैं वहाँ पे कहाँ पे एंट्री प्लान किया जा सकता है एंड कहाँ पे जो है एग्जिट का प्लानिंग हम कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो एग्जिट प्लानिंग की अगर बात किया जाए तो 24,960 का एक एग्जिट प्लान हमारा हो सकता है। अब ये उस टाइम पे हो सकता है जब हमारे पास में जो पोजीशन रहेगा वो पीई साइड का होल्डिंग पोजीशन रहेगा। कौन सा रहेगा? पीई साइड का होल्डिंग पोजीशन रहेगा। एंड अगर हम यहाँ पे ये वाले लेवल के आसपास में जा रहे हैं, इस लेवल को अगर ब्रेक कर रहे हैं तो फिर हाई पॉसिबिलिटी चांसेस हो जाता है कि मार्केट जो है यहाँ से ऊपर जाने के लिए रेडी हो रहा है। अब अगर ये ऊपर जाने के लिए रेडी हो रहा है तो इसका टारगेट कौन सा रहेगा, तो twenty five, twenty five, zero twenty का हमारा पहला टारगेट वहाँ पे निकल के आएगा। ओके, एंड अगर मार्केट 25 0 20 के टारगेट्स को ब्रेक करता है एंड यहाँ से अगर वो ऊपर निकलने की कोशिश करता है तो फिर कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि मार्केट के अंदर एक बुलिश मोमेंटम शुरू हो सकता है। और ये बुलिश मोमेंटम भी हम कैप्चर करना चाहते हैं तो हम कौन से लेवल से कर सकते हैं, अगर हमें ये मिलता है 920 के लेवल के पास में वाला एंट्री, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा क्विक एंट्री हमारा हो जाएगा। उसके साथ में यहाँ पे जो एग्जिट प्लानिंग रहेगा ना वो भी हमारा छोटा सा रहेगा, मतलब छोटा सा स्टॉप लॉस रहेगा हमारा एंड उसके साथ में एक बड़ा सा टारगेट हम बुक वहाँ पे कर सकते हैं अगर हमारा एंट्री सही लेवल पे होता है तो। इसलिए मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि लेवल हमारे पास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर सही लेवल पे हम एंट्री प्लान करते हैं तो एक बड़े टारगेट अचीवमेंट वहाँ पे किया जा सकता है। एंड यही जो चीज़ है ये आपको सीखनी है, लाइव मार्केट के अंदर आपको लर्निंग करना है।
अगर आप ये लर्निंग करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, टोटली जो हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल होता है उसमें आकर के ज्वाइन कर लेना है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पे जाइए, bank Nifty option trade search करिए एंड इसके अंदर आप आसानी से ज्वाइन हो सकते हो। अब हम यहाँ पे देखने वाले हैं कि जो क्विक एंट्री लेवल प्लान होते हैं वो कैसे रहेंगे, कौन से लेवल से एंट्री मिलेगा और कौन से लेवल से एग्जिट प्लान किया जा सकता है। अब फिलहाल के हिसाब से 24,860 एंड उसके बाद में 24,870 ये दो टारगेट निकल के आएंगे एंड ऊपर की डायरेक्शन में 25,060 का एक टारगेट आएगा, उसके साथ में 25,080 का टारगेट आएगा। अब ये टारगेट अचीव होने वाला है या फिर ये टारगेट अचीव होने वाला है वो तो आने वाला टाइम हमें बताएगा, लेकिन उसके बीच में ये वाली जो जगह रहेगी यहाँ पे एंड ये वाली जो जगह रहेगी यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे ट्रेड करोगे या फिर नहीं करोगे? तो डेफिनेटली येस, वहाँ पे हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे कैसे चाहिए, एक क्विक ट्रेड के अगर प्लान करना है तो क्विक एग्जिट, एंड अगर एक स्लो ट्रेड प्लान करना है तो फिर स्लो ट्रेड के हिसाब से स्लो एग्जिट का आपका जो है प्लानिंग होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें आप फॉलो कर पाते हो तो आपके लिए काफ़ी बढ़िया सा लेवल्स रहेगा एंड काफ़ी बढ़िया से अपडेट वहाँ पे आपको मिल सकता है। इसके अलावा जो भी मार्केट में इंपॉर्टेंट अपडेट रहेगी उसके इन्फॉर्मेशन भी आपको वहाँ पे मिलती रहेगी, ठीक है। एंड फिलहाल के हिसाब से twenty four nine hundred ten, twenty four eight eighty three and twenty four eight hundred and thirty five, ये दोनों तीनों लेवल्स हमारे पास इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इन दोनों तीनों लेवल्स पे आपको क्या करना है, फोकस बनाए रखना है। अगर ये आपके हिसाब से सही टाइम में अगर आपको यहाँ पे एंट्री मिल रही है मार्केट्स के लिए तो जाकर के आप वहाँ पे एंट्री डेफिनेटली प्लानिंग कर सकते हो। अब ना मैं आपको यहाँ पे जो है निफ्टी के बारे में तो इन्फॉर्मेशन बताऊंगा निफ्टी के बारे में, लेकिन उसके साथ साथ आपको यहाँ पे क्या होना चाहिए, आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि जो निफ्टी का इन्फॉर्मेशन बताया जा रहा है वो कहीं ना कहीं लिंक होते रहता है हमेशा बैंक निफ्टी के साथ में। अब कई बार आपको ऐसा सिचुएशन आया होगा जहाँ पे निफ्टी ऊपर की ओर जा रहा है, बैंक निफ्टी नीचे की ओर आ रहा है, तो उस केस में टोटली अपोजिट मार्केट चलता है। मतलब कभी-कभी हमारे पास ऐसे सिचुएशन आ जाती है जिसके अंदर सीई साइड में हमें एंट्री लेना पड़ता है बैंक निफ्टी में एंड पीई साइड में एंट्री लेना पड़ता है निफ्टी में। अब दोनों साइड में दोनों साइड का एंट्री लेना पड़ता है, क्योंकि निफ्टी अगर नीचे जा रहा है तो नीचे का एंट्री, बैंक निफ्टी अगर ऊपर जा रहा है तो ऊपर का एंट्री। लेकिन अगर हमें एक साइड का ही ट्रेड प्लान करना है तो फिर हमें क्या करना होता है, मान लो बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा है, निफ्टी नीचे आ रहा है, लेकिन हमें ऊपर की साइड का ट्रेड बाय करना है, तो हम क्या करने वाले हैं, सीई को यहाँ पे परचेस करने वाले हैं, बराबर, एंड निफ्टी के अंदर सीई को हम क्या करेंगे, सेल कर देंगे। तो अगर ऐसी चीज़ें आप कर सकते हो तब जाकर के आप वन साइड ट्रेड प्लानिंग वहाँ पे कर सकते हो, लेकिन सेलिंग में बहुत ज़्यादा फंड आपका यूटिलाइज होगा, ये बात भी बहुत अच्छी तरीके से आप समझ लीजिए। अगर ऐसा आप करना चाहते हो तो नहीं तो फिर अगर निफ्टी नीचे जा रहा है तो डाउन साइड का ट्रेड प्लान करिए, उसे भी बाय साइड में जाइए। बैंक निफ्टी अगर ऊपर जा रहा है तो उसका ऊपर के साइड का ट्रेड प्लान करिए। लेकिन अगर आप ये सोचते हो कि बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा है एंड निफ्टी नीचे जा रहा है, अगर आप बैंक निफ्टी में ऊपर का ट्रेड प्लान कर रहे हो लेकिन निफ्टी नीचे जाते हुए भी आप ये सोच रहे हो कि अगर बैंक निफ्टी ऊपर जा रहा है तो ये निफ्टी को भी लेकर के जाएगा, इसलिए हम निफ्टी के अंदर भी बाय पोजीशन बाय कर लेंगे, तो ये थोड़ा सा दिक्कत वाली बात आपके लिए हो सकती है। अब यहाँ पे दिक्कत वाली बात क्यों होने वाला है, क्योंकि आपको क्लियर मोमेंटम पता चल रहा है निफ्टी नीचे जा रहा है, आप इसके अपोजिट में ट्रेड ले रहे हो ये सोच करके कि हमारा जो बैंक निफ्टी है वो ऊपर जा रहा है, तो डेफिनेट सी बात है वो एक रिस्की पोजीशन आपके लिए होने वाला है। तो इस पोजीशन को क्या करना चाहिए, उस केस में आपको थोड़ा सा अवॉइडिंग की ओर जाना चाहिए। अगर अवॉइडिंग की ओर जाते हो तो काफ़ी बढ़िया आपके लिए हो सकता है। अब देखिएगा यहाँ पे जो है बैंक निफ्टी के भी इंपॉर्टेंट कुछ लेवल्स हो गए, तो वो बैंक निफ्टी के इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन से होने वाले हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी बता करके रखे हुए। अगर आप उसे देखना चाहते हो, अगर आप उसे जानना चाहते हो तो वो आपको यूट्यूब चैनल में मिल जाएगी। तो जो यूट्यूब वाला चैनल है उसे जा करके आप देख लीजिए, वहाँ पे हमने इसे अपडेट ऑलरेडी करके रखा हुआ है कि कौन से लेवल्स हमारे पास इंपॉर्टेंट होने वाली है, कौन से लेवल से हम एंट्री प्लान कर सकते हैं, कौन से लेवल से हम एग्जिट प्लान कर सकते हैं। हर एक चीज़ का अपडेट आपको ऑलरेडी वहाँ पे करके रखा हुआ है। और यहाँ पे जो मार्केट का मोमेंटम चल रहा है वो लगभग कहीं ना कहीं एक साइडवे जैसे मोमेंटम हमें वहाँ पे देखने मिल रहा है। अगर ये साइडवे के जैसे मोमेंटम रहता है तो इस केस में जो प्रॉफिट अर्निंग रहेगा वो सेलर्स का काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो सकता है। तो अगर आप एक सेलर हो तो आपके लिए तो आज का मार्केट काफ़ी बढ़िया था। अगर आपके लेवल्स twenty four thousand, twenty four thousand nine hundred fifty and twenty five thousand hundred के आसपास एंड डाउन साइड में twenty four thousand eight hundred fifty के आसपास में अगर होता तो ये काफ़ी बढ़िया सा आपके लिए हो सकता था। तो अगर इसके बीच में आपने ट्रेड प्लान किया होगा तो सेल साइड में आपको काफ़ी बढ़िया सा जो है पॉइंट्स कैप्चर करने का मौका मिल चुका होगा। ओके, तो यहाँ पे अगर आपको और भी एडवांस में सीखना है तो जो लिंक हमने दिया है उसमें आकर के आप ज्वाइन कर सकते हो एंड वहाँ से आपको थोड़ा एडवांस में लेवल अपडेट मिलता रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आकर के ज्वाइन कर लीजिए, बाकी का अपडेट आपको वहाँ पे मिलता रहेगा।